जय हिंद प्यारे बच्चों, आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है QUALITY EDUCATION FOR ALL। और आज मैं आप लोगों के लिए एक बार फिर से chemistry का ही एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक लेकर आया हूँ। आपको ये पता है कि लास्ट क्लास में हम लोग डिस्कस कर रहे थे methods expressing concentration of solution. तो लास्ट वीडियो में हम लोगों ने देखा था परसेंटेज बाय मास कैसे निकालते हैं, ठीक है बच्चों। और उसी पे बेस्ड हमने कुछ NUMERICAL भी देखे थे और हमने नॉर्मेलिटी का भी फॉर्मूला देखा था। आज हम एक और मेथड के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसका नाम है molarity। आज हम लोग इसकी कॉन्सेप्ट्स के बारे में कॉन्सेप्ट्स देखेंगे, इसकी कॉन्सेप्ट क्या है और इस पे बेस्ड कुछ NUMERICAL प्रॉब्लम, ठीक है बच्चों। तो एकदम आराम से मैं प्रोसीड करूंगा और आप लोग बहुत प्रॉपर कंसंट्रेशन के साथ इसको देखेंगे तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही आसान होगा। यह टॉपिक बहुत ही मुश्किल नहीं है, ज़रा सा भी मुश्किल नहीं है और आप इसको बड़े आराम से कर सकते हैं। ज़रूरत इस बात की है कि आप कितना कंसंट्रेट होकर यह वीडियो देखते हैं। सो लेट्स स्टार्ट बच्चों। देखिए molarity की अगर हम लोग डेफिनेशन की बात करते हैं तो इसकी सिंपल सी जो डेफिनेशन है वो यही कहती है, it is total number of moles of solute present in per litre of solution. अब आप इसी को पर लीटर भी कह सकते हैं या वन लीटर ऑफ solution कह सकते हैं। सॉल्यूट सॉल्वेंट solution क्या है ये आप ऑलरेडी जान रहे हैं। तो इस हिसाब से अगर इसको हम लोग एक फॉर्मूले के फॉर्म में समराइज़ करना चाहें तो आप पाओगे molarity का नोटेशन कैपिटल एम होता है, ठीक है बच्चों। तो molarity M equal to number of moles of solute divided by volume of solution in litre, जिसको मैंने कैपिटल एल से दिखाया है। चलिए बात कर लेते हैं इसके यूनिट्स की। तो जो molarity का यूनिट होता है आपको कई जगह मोल पर लीटर लिखा हुआ मिल जाएगा और कई जग-, कई जगह जो NUMERICAL वैल्यू होगी उसके आगे केवल एम लिखा हुआ मिलेगा। जैसे मान लीजिए molarity कैलकुलेट करने में आती है पॉइंट फाइव एम, तो इसको हम लोग पढ़ेंगे ज़ीरो पॉइंट फाइव मोलर solution, ठीक है बच्चों। प्रोनाउंसिएशन में आपको बहुत ही क्लियर रहना है क्योंकि इसी के बाद जो अगली हम लोग क्वांटिटी पढ़ेंगे उसका नाम मोलैलिटी है। और एक चीज़ आपको और ध्यान रखना है कि ये एक टेम्परेचर डिपेंडेंट क्वांटिटी है। टेम्परेचर डिपेंडेंट क्वांटिटी और टेम्परेचर इंडिपेंडेंट क्वांटिटी में क्या डिफरेंस है और कौन ज़्यादा प्रिफरेबल है उसकी बात हम लोग करेंगे अगले वीडियो में। फिलहाल आप यह जान लीजिए कि molarity टेम्परेचर डिपेंडेंट क्वांटिटी है। हाँ, अगर आप यह पूछेंगे वाई इट इज़ सो, तो इसका जवाब आपको इसके डेफिनेशन में ही मिल जाएगा। यहाँ लिखा हुआ volume of solution in litre, और आपको पता है कि solution का वॉल्यूम जो कि लिक्विड फॉर्म में होगा, अगर आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे घटाएंगे तो अफेक्टेड होगा। तो डिनोमिनेटर अगर अफेक्टेड होगा तो ओवरऑल वैल्यू अपने आप अफेक्टेड होगी।
ठीक है बच्चों, कभी-कभी आप सब कुछ पढ़ ले जाते हैं, लेकिन देखिए कुछ बेसिक चीज़ें होती हैं जो आप नहीं ध्यान दे पाते। कई जगह आपको बुक्स में ये लिखा हुआ मिल जाएगा M by ten solution, M by hundred solution या एम बाई थाउजेंड solution. इसी को ज़ीरो पॉइंट वन एम भी लिखा हुआ मिल सकता है, या ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन भी लिखा हुआ मिल सकता है, या zero point double zero one M भी लिखा हुआ मिल सकता है। तो घबराइएगा मत, इसका मतलब ये है कि ये डेसीमोलर solution है, ये सेंटीमोलर solution है और ये मिलीमोलर solution है। कुल मिला के कहने का मतलब ये कि ये molarity की वैल्यू है, ठीक है, solution की molarity बता रहा है। अब चलिए टाइम वेस्ट किए बिना हम लोग आते हैं अपने कुछ NUMERICAL PROBLEMS पे, और जो मैंने न्यूमेरिकल्स चूज़ किए हैं वह मैंने आपकी बुक का N.C.E.R.T का ही क्वेश्चन लिया है, ताकि आपको समझने में ज़रा सी भी दिक्कत ना हो। तो ठीक है बच्चों, हम शुरू करते हैं। हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो मैं क्लास एलेवेंथ की N.C.E.R.T से लिया हूँ और ये क्वेश्चन नंबर भी मैंने मेंशन किया 1.11। ठीक है बच्चों, तो क्वेश्चन मैं रीड कर रहा हूँ, आप लोग इसको देख सकते हैं बड़े आराम से। क्वेश्चन है what is the concentration of sugar, sugar का फॉर्मूला आपको पता है C twelve H twenty two O eleven in mole per litre if its 20 gram are dissolved in enough water to make a final volume up to 2 litre. इस क्वेश्चन में आपको सबसे पहले यह ध्यान देना है कि आपको फाइंड क्या करना है, concentration of sugar solution in mole per litre. Mole per litre की अगर बात किया, इसका मतलब आपको molarity फाइंड करनी है। molarity का फॉर्मूला आपको पहले से पता है, लेकिन उसके पहले आपको एक चीज़ कैलकुलेट करनी है और वह है मोलर मास या molecular mass of sugar. Sugar का फॉर्मूला दिया ही है, कार्बन का मास आपको पता है 12 होता है, 12 इंटू ट्वेल्व कर दीजिए और ये टोटल आप कैलकुलेट करोगे 342 आ जाएगा। नंबर ऑफ मोल्स कैसे निकालते हैं मैंने आपको पहले ही बताया था, given mass upon molar mass. तो given mass upon molar mass जब आप करोगे, और यहाँ पे solution ऑफ के वॉल्यूम को लीटर में ऑलरेडी दिया हुआ है, कैलकुलेट कर लीजिएगा, जो आएगा वही आपका आंसर है। ठीक है बच्चों, तो I think ये आपको बड़े आराम से समझ में आ जाएगा। आप इसको एक बार ट्राई करके देख लीजिएगा, कोई डाउट हो गया तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। चलिए इसी सीक्वेंस में हम अगला क्वेश्चन भी देख लेते हैं। एक और क्वेश्चन हमने लिया है आपके N.C.E.R.T से ही, क्वेश्चन नंबर 1.5 है, मैं क्वेश्चन रीड कर रहा हूँ। Calculate the mass of sodium acetate, formula है C S three C double O N A, required to make 500 millilitre of 0.375 molar aqueous solution. Molar mass of sodium acetate ये आपको दिया हुआ है, आप इसको कैलकुलेट भी कर सकते हैं, ये आपकी सुविधा के लिए दिया है, समझिए आपका इसने काम आसान कर दिया है। तो आप सबसे पहले क्या कर लो, एज्यूम कर लो कि let sodium, uh, mass of sodium acetate be W gram, molarity का फॉर्मूला लगा दीजिए। क्वेश्चन में आपको molarity की वैल्यू ऑलरेडी दिया हुआ है 0.375, डब्लू ग्राम आपने ले लिया, और number of mole of solute कैसे निकालेंगे आप, given mass upon molar mass, ये भी आपको दिया है, और वॉल्यूम कितना दिया 500 एम एल, तो एम एल को लीटर में कन्वर्ट करने के लिए आपको पता है क्या करोगे, 1000 का डिवाइड कर दोगे, इस पूरे को सॉल्व करके जब आप डब्लू की वैल्यू जो निकालोगे वही आपका आंसर होगा। ठीक है बच्चों, तो I think इस बेसिस पे आप बड़े आराम से molarity को भी समझ सकते हैं, molarity पे बेस्ड न्यूमेरिकल को भी समझ सकते हैं।
और अगर आपको जहाँ भी कहीं डाउट हो तो वीडियो को रिवर्स करके देख सकते हैं। तो बच्चों अगर कहीं कोई डाउट होगा तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ कर बताइएगा, और अगले वीडियो में मैं अगले टॉपिक के साथ फिर से उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए बच्चों जय हिंद, टेक केयर।